अस्सलाम वालेकुम। तो इन्फिनिक्स ने लॉन्च कर दिया है इंडोनेशियन मार्केट में the Infinix Note 30 series. इस सीरीज में तीन स्मार्टफोन रिवील किए जा चुके हैं, Infinix Note 30, Infinix Note 30 5G और Infinix Note 30 Pro smartphone. हम बात करने वाले Infinix Note 30 smartphone के बारे में और इस स्मार्टफोन की जो प्राइस रखी है वो $219 रखी गई है, जो कि पाकिस्तानी ऑलमोस्ट 65,000 रुपये बनते हैं। और पाकिस्तान में जब आएगा तो कितने प्राइस में आएगा उसके बारे में हम बात करने वाले हैं।
This
Infinix Note 30 smartphone design और यहाँ पर अगर लुक की बात हो तो आप देख सकते हैं कि स्मार्टफोन का जो कैमरा मॉड्यूल है एक स्क्वायर कैमरा मॉड्यूल दिया गया, जहाँ पर आपको डुअल रिंग में ट्रिपल कैमरा सेटअप, साथ में एक सेंसर जैसा कैमरा नजर आ रहा है और उससे ऊपर आपको LED flash light देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन एक बॉक्स डिज़ाइन के साथ आता है, फ्लैट एजेस आपको देखने को मिल जाते हैं, बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक की है, जो फ्रेम हुआ है आपको प्लास्टिक का ही देखने को मिल जाता है। 219 ग्राम स्मार्टफोन का वेट है और 8.6 mm स्मार्टफोन जो वो थिकनेस रखी गई है। और स्मार्टफोन ये तीन कलर में रिवील किया जा चुका है, ब्लैक कलर है, ब्लू कलर है और गोल्ड कलर है। और जो गोल्ड कलर है वो सबसे ज़्यादा खूबसूरत नज़र आता है। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ डिज़ाइन एंड लुक को तो नो डाउट काफ़ी खूबसूरत और एक शानदार किस्म का डिज़ाइन दिया गया। और ये स्मार्टफोन एक साइड माउंट फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ आता है। थोड़ा सा भारी ज़रूर है, 220 ग्राम इस स्मार्टफोन का जो वेट होना थोड़ा सा यहाँ पर टेंशन वाली बात ज़रूर है, लेकिन बाकी लुक वाइज स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा खूबसूरत नज़र आता है। Infinix Note 30 स्मार्ट में दिया गया 6.78 इंच का एक फुल HD plus resolution वाला एक IPS display जो कि 120 हर्ट्ज़ के हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है। सेंटर पंच होल कैमरा दिया गया है, 580 निट्स की पीक ब्राइटनेस आपको देखने को मिल जाती है, 390 की PPI density है और 85% की स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको देखने को मिल जाता है। इस स्मार्ट में एक बहुत बड़ा डिस्प्ले दिया गया है जो कि बहुत बड़े हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है, कम बेजल कम चीन है और सेंटर पंच होल कैमरा एक कंप्लीट किस्म का डिस्प्ले है। लेकिन I wish कि यहाँ पर एमोलेड डिस्प्ले होता, क्योंकि जब Note 12 में आपको बेस वर्जन में भी एमोलेड था तो यहाँ पर एमोलेड क्यों नहीं दिया गया है, इस चीज़ के लिए मैं एक यहाँ पर डिसअपॉइंटमेंट वाली पॉइंट ज़रूर दूंगा। बाकी डिस्प्ले ठीक ठाक है, एवरेज किस्म का डिस्प्ले आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। कलर्स और विजिबिलिटी में थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज़ आपको ज़रूर करना पड़ेगा। Infinix Note 30 smart में दिया गया MediaTek Helio G99 का प्रोसेसर जो कि 6 नैनोमीटर की फैब्रिकेशन पर बेस्ड है और Mali G57 का GPU आपको देखने को मिल जाता है। Infinix Note 30 smartphone जो है वो 8 GB RAM 128 वाला वेरिएंट और 8 GB RAM 256 वाला वेरिएंट में रिवील किया जा चुका है, जो कि UFS storage के साथ आपको देखने को मिल जाता है। और स्मार्टफोन Android 13 के साथ आपको XOS 13 का लेटेस्ट वर्जन भी देखने को मिल जाता है। बेस वर्जन होने के बावजूद यहाँ पर G99 दिया गया है और ये मैं इस बात को अप्रिशिएट करता हूँ, अच्छी परफॉर्मेंस देगा, गेमिंग वाइज भी ठीक होगा और वैसे पावर एफिशिएंट भी है। तो यहाँ पर ठीक ठाक किस्म का यहाँ पर परफॉर्मेंस आप इस स्मार्टफोन से एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
प्राइस एंड अवेलेबिलिटी की बात है तो जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि कन्वर्जन प्राइस 65,000 रुपये है और पाकिस्तान में I think इतने ही प्राइस में आएगा, इससे ज़्यादा नहीं आना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी इतना ज़्यादा महंगा होगा तो कोई भी यहाँ पर सेंस नहीं बनाता। रही बात लॉन्च डेट की, तो ये स्मार्टफोन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जून के महीने में ये स्मार्टफोन 20 तारीख के बाद पाकिस्तान में लॉन्च हो सकता है। Infinix Note 30 smartphone के रियर साइड पर ट्रिपल कैमरा सेटअप है, जैसे कि आप देख सकते हैं जो मेन कैमरा है वो 64 मेगापिक्सल का दिया गया f1.7 aperture के साथ 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है और एक QVGA sensor आपको देखने को मिल जाता है। जबकि फ्रंट पर आपको सेंटर पंच होल कैमरा में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया। Infinix Note 30 smartphone जो वो 2K की रिकॉर्डिंग कर सकता है 30 फ्रेम पर सेकंड पे रियर कैमरा से और फ्रंट पर फुल HD plus पे रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। कैमरा की बात करूँ तो मेन कैमरा और जो फ्रंट कैमरा है वो दोनों काम के हैं, बाकी दो फालतू के सेंसर किसी काम के नहीं है। और उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर ऑप्टिमाइजेशन अच्छे तरीके से की गई हो ताकि फोटोग्राफी में और वीडियोग्राफी में हमें अच्छा एक रिजल्ट मिल सके। Infinix Note 30 smart में 5000 mAh की बैटरी दी गई जो कि 45 वाट की फास्ट चार्ज के साथ आता है। टाइप सी पोर्ट है, 3.5 ऑडियो जैक है और ये स्मार्टफोन डुअल स्पीकर के साथ आता है। लेकिन सबसे एक्साइटिंग चीज़ ये है कि ये पावर्ड बाय JBL है, यानी JBL के स्पीकर और उसकी क्वालिटी बहुत ही शानदार होगी, बहुत ही कड़क होगी। टू बी रियली फेयर, अगर स्मार्टफोन को देखा जाए तो तमाम जो स्मार्टफोन है बहुत ही बेहतरीन है। बस एक चीज़ की कमी है कि ये स्मार्टफोन एमोलेड डिस्प्ले के साथ नहीं आता। बाकी तमाम चीज़ें मैं परफेक्ट समझता हूँ और ऑलमोस्ट अपनी प्राइस को बिल्कुल भी ये स्मार्टफोन जस्टिफाई करता है। आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा है do let me know in the comment section. अल्लाह हाफिज़।